हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल working thoughts में स्वागत है। आज इस वीडियो में reasoning के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। पहला क्वेश्चन जो है वो लुप्त संख्या है, मिसिंग नंबर है। तो हमको क्या करना है कि सात है, ग्यारह है, चौदह है, आठ है, नौ है, बारह है, ठीक है, लास्ट में है तेरह, दो सौ पैंसठ क्वेश्चन मार्क। तो हमको ये देखना है कि सबसे बड़ा किस में है। अगर हम देखें तो लास्ट में जो रो है मेरा, इस रो में बड़ा नंबर है, तो हम इसको कैसे कॉलम वाइज सॉल्व करेंगे, ठीक। तो कॉलम वाइज कैसे सॉल्व करेंगे, इसको जो है एक सौ तेरह लाना है तो एक सौ तेरह हम कैसे ला सकते हैं। हो सकता है कि आठ सत्ते तो छप्पन हो गया, सात और आठ को ऐड करके एक सौ तेरह नहीं ला सकते। तो देखते हैं सात पर अगर स्क्वायर कर देते हैं तो कितना हो गया, फोर्टी नाइन हो गया, ठीक है। और आठ पर स्क्वायर कर देते हैं तो कितना हो गया, चौंसठ हो गया। तो इसको ऐड करेंगे तो जब कितना हो जाएगा, एक सौ तेरह आ गया। इसी तरह हमको किस में करना है, इसमें करना है। ग्यारह पर स्क्वायर कर लेते हैं तो कितना हो गया, एक सौ इक्कीस हो गया। अब बारह पर स्क्वायर कर लेंगे तो कितना, एक सौ चौवालीस होगा। तो स्क्वायर हमको याद रखना चाहिए, ठीक है। लगभग तो मेरे कितना पचास तक स्क्वायर याद रखना ही रखना चाहिए। पाँच चार दो छः, दो सौ पैंसठ, तो दो सौ पैंसठ मेरा आ गया। सेम चौदह पर स्क्वायर प्लस नाइन पर स्क्वायर करेंगे, चौदह पर स्क्वायर कितना हो गया, वन नाइन्टी सिक्स और प्लस कितना हो गया, एटी वन, ठीक है। ऐसे ये ऐड कैसे करेंगे, तुरंत छः एक सात और एक सौ नब्बे प्लस दो सौ सत्तर, ये कितना हो गया, दो सौ सतहत्तर। तो दो सौ सत्तर किस ऑप्शन पे है, ऑप्शन नंबर ए पे है। तो option number A is the correct answer, ठीक है। ये नंबर सीरीज का क्वेश्चन है और क्वेश्चन मार्क के जगह में क्या होगा, तो इसमें हमको पकड़ना कैसे है, तो देख रहे हैं एक सौ सोलह है, एक सौ अट्ठाईस है, एक सौ छियालीस है, एक सौ सत्तर है, फिर दो सौ है। तो इंक्रीज कर रहा है ये नंबर, और कैसा, बहुत पिकअप में इंक्रीज नहीं कर रहा है, धीरे धीरे इंक्रीज कर रहा है। जब धीरे धीरे इंक्रीज करेगा तो क्या हम जनरली डिफरेंस निकालने का कोशिश करना चाहिए, ठीक है। तो इसका डिफरेंस कितना हो जाएगा, एक सौ सोलह से अट्ठाईस जाना यानी कितना हो गया, बारह ऐड कर रहे हैं इसमें, ठीक है। इसमें कितना ऐड कर रहे हैं, इसमें अट्ठारह ऐड कर रहे हैं, तभी एक सौ अट्ठाईस से एक सौ छियालीस हो जाएगा। इसमें कितना, एक सौ छियालीस से सत्तर जाना है, हंड्रेड हंड्रेड को छियालीस से सत्तर जाना है, तो पचास तक जाने के लिए चार ऐड करना होगा, फिर बीस अधिक ऐड किए यानी कि चौबीस, ठीक है। इसमें कितना किए, अब तीस ऐड कर दिए, तो आप देखो अब बारह हो गया, अट्ठारह हो गया, चौबीस हो गया, तीस हो गया। अगर छः का मल्टीपल देखेंगे, छः दूना बारह, छः तीन अठारह, छः चौक चौबीस और छः पंचे तीस, छः के छत्तीस, ठीक है। तो यहाँ पर कितना हो गया, प्लस छत्तीस हम करेंगे। या फिर ऐसे नहीं करना है तो देख रहे हैं कि फिर आगे में डबल डिफरेंस है, एक तो डिफरेंस ये हो गया, एक डिफरेंस यहाँ पर छः छः का डिफरेंस बढ़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ भी हम छः डिफरेंस कर दिए तो प्लस छत्तीस हो गया। अब चूँकि इंक्रीज हो रहा है तो दो सौ छत्तीस मेरा आंसर होगा, टू हंड्रेड प्लस थर्टी सिक्स हो गया, टू थ्री सिक्स, टू थर्टी सिक्स मेरा करेक्ट आंसर होगा, जो कहाँ ऑप्शन नंबर डी में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि find the number of triangles, त्रिभुजों की संख्या ज्ञात कीजिए। इस आकृति में हमको त्रिभुजों की संख्या ज्ञात करना है। तो इस आकृति को पहले देखते हैं, ठीक है, इस आकृति को पहले देखते हैं। ये जो है चारों कोना जो है आपस में मिला हुआ है और ये मिड पॉइंट भी आपस में मिले हुए हैं। तो ये जो वर्गाकार आकार का मेरा फिगर है इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसमें नंबरिंग कर देंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, ठीक है, आठ नंबरिंग और डायरेक्टली हम क्या कर दिए इसमें टू से मल्टीप्लाई कर दिए, तो इसमें टोटल नंबर कितना हो गया, सोलह ट्रायंगल हो गया। अब क्या करना है कि ये जो है त्रिभुजाकार है, ये त्रिभुज है और इसमें बीच से जो है एक लाइन मिड पॉइंट पर या कहीं भी खींचा गया है तो इसको तीन भाग में डिवाइड करती है। कैसे, पहला ये वाला, दूसरा ये वाला और तीसरा बड़ा वाला। और शॉर्टकट में हम कैसे निकालेंगे, नंबरिंग कर देंगे एक और दो, तो ऐड कर दिए वन प्लस टू हो गया थ्री, तो यहाँ भी हो गया वन और टू, तो इधर कितना हो गया, इसमें तीन हो गया और इधर भी कितना हो गया वन और टू, इधर भी थ्री हो गया। यानी अभी तक कितना मेरा ट्रायंगल हो गया, सोलह और छः बाईस ट्रायंगल हो गया। अब कॉमन से ट्रायंगल निकालेंगे, कौन कौन सा कॉमन है, हम देख रहे हैं कि ये ट्रायंगल वाला पार्ट और ये स्क्वायर वाला पार्ट जो है कॉमन मिलके एक ट्रायंगल का निर्माण करता है, इधर से इधर ये वाला, ठीक है, एक तो ये हो गया, दूसरा ऐसे भी हो गया ये वाला, तो इधर दो हो गया, ठीक है, प्लस टू ये हो गया, और इधर भी इसी तरह क्या हो गया, एक तो ये वाला हो गया ऐसे करके ऐसे, और एक तो ये वाला हो गया ऐसे करके ऐसे, प्लस टू, यानी टोटल कितना हो गया छब्बीस। टोटल नंबर ऑफ त्रिभुजों की संख्या, टोटल नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट करके जरूर बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिसिंग नंबर का लुप्त संख्या ज्ञात करना है, तो दो चार छः का ये उठ करके हमको छब्बीस बनाना है, ठीक है। तो हम छब्बीस के नज़दीक जाने का कोशिश करेंगे, क्योंकि अगर इसको नंबर को गुना कर देंगे तो बहुत बड़ा नंबर हो जाएगा। तो इसको क्या करेंगे कि दो पर स्क्वायर किए और चार पर स्क्वायर किए, तो सोलह चार क्या हो गया, बीस हो गया। बीस में छः ऐड कर दिए तो छब्बीस तक चला गया। पाँच पर स्क्वायर हुआ, तीन पर स्क्वायर हो गया पच्चीस और नौ कितना चौंतीस, और प्लस एक ऐड कर दिए तो कितना हो गया पैंतीस। तो लॉजिक समझ में आ गया, पहला नंबर का स्क्वायर प्लस दूसरे नंबर का स्क्वायर कितना हो गया यहाँ, चार प्लस नौ हो गया तेरह। अब तेरह में कितना ऐड करेंगे कि तेईस आ जाएगा, तेरह में कितना ऐड करना है, दस ऐड करना है। तो option number D is the correct answer. ये क्या है, एक श्रृंखला है, एक सीरीज है, इसको लॉजिकली वे में हमको भरना है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि रिपीटेशन के आधार पर हम भर सकते हैं। जैसे यहाँ देखिए कि एम एन है, यानी एन के पहले क्या है, एम है, तो एन के पहले हम यहाँ पर क्या भर देंगे, एम भर दिए, ठीक है। फिर एन के बाद क्या है, ओ है, ठीक है, और एम के बाद क्या है, एन है, तो एम के बाद एन हर जगह हम भर देंगे, एम के बाद एन यहाँ भर दिए, ठीक है। अब क्या होगा, पी है तो पी के बाद क्या है, एम है, पी के बाद क्या है, एम है, यहाँ एम भर दिए, यहाँ पर एम ना भरा के क्या भरा जाएगा, क्यू भरा जाएगा, ठीक। तो हम दो दो का ग्रुप करेंगे तो गड़बड़ा जाएगा। यहाँ देखते हैं सीरीज कैसे इंक्रीज होगा, ये देखते हैं। पहले एम एन लिखा गया, फिर एम एन ओ लिखा गया, फिर एम एन ओ पी लिखा गया, एक एक करके बढ़ रहा है, फिर M N O P, P के बाद क्या हो गया, क्यू लिखाएगा, ठीक है। तो क्या क्या भराया यहाँ, पहला एम भराया, फिर क्या दूसरा एन भराया, फिर एन भराया, फिर क्यू भराया। तो कौन सा सीरीज होगा इसमें, एम एन एन क्यू। तो किसमें है, पहले वाला में है, तो पहला वाला जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन में कह रहा है कि पांच लोग हैं, ठीक है, पांच मित्र हैं, नीशू जो है रिया से लंबी है। ये देखिए, ये नीशू को एन से डिनोट कर दिए, ठीक है, नीशू को एन से डिनोट करें, नीशू जो है रिया से लंबी हो गई, ठीक है, इसको ग्रेटर देन से डिनोट कर दिए, लेकिन कद में पूजा से छोटी है। तो लेकिन किसके लिए, फर्स्ट पर्सन के लिए। जैसे यहाँ पर दिया गया है नीशू जो है रिया से लंबी है लेकिन कद में पूजा से छोटी है, तो कहने का मतलब है कि पहला स्टेटमेंट ये हो गया कि नीशू रिया से लंबी हो गई। दूसरा, नीशू के बारे में कह रहा है कि नीशू जो है पूजा से छोटी है, तो पूजा को पी से डिनोट कर दिए, तो नीशू कहाँ हो गया, पूजा और रिया के बीच में हो गई। नेक्स्ट क्या कह रहा है कि अमृता सबसे छोटी है, तो पांच लोग ही है, पहला, दूसरा, ये वाला हो गया तीसरा, चौथा और पांचवा। सबसे छोटी है मतलब सबसे आखिरी पर कौन होगा, अमृता होगा। फिर आगे क्या कह रहा है कि रिया जो है नीशू से कम लंबी है। रिया क्या बोलता है कि नीशू से कम लंबी है, रिया नीशू के नीचे है लेकिन निकिता से लंबी है, लेकिन जो है निकिता से लंबी है, लेकिन ये क्या हो गया, निकिता से लंबी है। एन एस से निशु को डिनोट करते हैं क्योंकि दो एन वाला आ गया, अनिश निकिता को एन आई से डिनोट करते हैं, तो इस तरह का हो जाएगा। यानी क्या हो गया कि निशु जो है रिया से ऊपर होगा, और क्या हो गया, ये कौन था, ये तो निशु ही था, तो ऐसे हो गया। तो निकिता से रिया से छोटा कहाँ पर होगा, यहाँ पर एक दिया है कि ये सबसे लास्ट में होगा, ठीक है, ये सबसे लास्ट में होगा, मतलब जो है रिया और अमृता के बीच में भी एक पर्सन होगा, कौन होगा, जो निकिता हो गया, ठीक। तो इसको अगर ढंग से बैठाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये पोर्शन नहीं होगा, पी हो जाएगा, फिर निशु हो जाएगा, फिर रिया हो जाएगा, फिर कौन, निकिता हो गया, और फिर लास्ट में कौन हो गया, अमृता हो गया। तो ये मेरा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन कौन दूसरा सबसे लंबा है, दूसरा सबसे लंबा कौन हो है, निशु हो गया, दूसरा सबसे लंबा हो गया, यानी ऑप्शन नंबर जो डी होगा वो मेरा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन मिसिंग नंबर का है, तो हमको क्या लाना है, इकहत्तर लाना है इन दोनों संख्या का यूज़ करके। तो क्या करेंगे दोनों संख्या में कि इकहत्तर के लगभग नज़दीक चले जाए, ठीक। अगर हम ग्यारह और पाँच को गुना कर दें तो कितना हो गया, पचपन। अब और कितना ज़्यादा जाना है इकहत्तर के लिए, सोलह जाना है, तो सोलह हम कैसे ला सकते हैं, ग्यारह और पाँच को ऐड कर दिए तो क्या हो जाएगा, सोलह हो गया।
तो यहाँ इकहत्तर आ गया ऐड करने पर। सेम टू सेम हमको दूसरा पर भी देखना है कि नौ सत्ते कितना होता है, तिरसठ हो गया, ठीक है, और नौ प्लस सात कितना हो जाता है, सोलह हो गया, तो ये कितना हो जाए, सेवेंटी नाइन तक पहुंच गया। सेम टू सेम हमको इसके साथ भी करना है, ठीक है, इन दोनों का यूज़ करना और इन दोनों का यूज़ करके यहाँ तेरह इंटू आठ कर दिए, तेरह अट्ठे कितना हो गया, एक सौ चार हो गया, और तेरह प्लस आठ कितना हो गया, इक्कीस हो गया। अब इसको अगर ऐड करते हैं तो कितना हो जाएगा, इधर पाँच हो गया, इधर बारह हो गया, यानी एक सौ पच्चीस मेरा इसका करेक्ट आंसर होगा। Option number C is the correct answer. ये एक प्रकार का एनालॉजी का क्वेश्चन है, कमांडर नेवी से रिलेटेड है, सेम वे में ब्रिगेडियर कैसे रिलेटेड होगा। तो हम जान रहे हैं ये कमांडर जो होता है ये नेवी का रैंक का एक ऑफिसर होता है, नेवल स्टाफ होता है, ठीक है, और सेम ऑफिसर जो है ब्रिगेडियर का पोस्ट होता है, जिस रैंक का ये जो होता है नेवी में होता है, सेम रैंक का ब्रिगेडियर किस में होता है, आर्मी में होता है। तो इसका जो सही आंसर है option number D is the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन जो है ये ब्लड रिलेशन का है। इसमें कह रहा है कि जानकारी दिया गया है कि M is the sister of D, M जो है डी की बहन है, R is the brother of क्या है, डी है, आर डी का भाई है, F is the father of M. तो ऐसा जानकारी दिया गया है। हमको निकालना क्या है कि डी जो है टी से कैसे संबंधित है, ठीक है। तो R is the brother of D और T is the mother of R, ये जो है टी और डी के बीच में डायरेक्टली संबंध को दर्शा देता है, ठीक है। तो पहले इसी को बना लेते हैं। आर क्या है, ब्रदर है डी का, आर जो है ब्रदर है डी का, यानी आर मेल है, टी के बारे में नहीं है कि मेल है कि फीमेल है। अब T is the mother of R, T जो है कौन है, आर की माँ है, तो इसका भी दिया गया है, ठीक है। डी का तो हमको जेंडर ही नहीं पता चला, तो हम कैसे बताएंगे, चूँकि टी आर की माँ है और ये जो होगा आर का क्या है, भाई या बहन, चूँकि ये भाई है तो हो सकता है भाई का भाई भी भाई होगा और बहन का भाई भी भाई होगा, ठीक है। तो ये दोनों जो है टी का संतान है, ये तो पता चल गया मेल है, यानी कि ये पुत्र होगा टी का, लेकिन ये पुत्र होगा कि पुत्री होगा ये हमको नहीं पता चल रहा है। और दो इक्वेशन है, इसको और इसको बना के देखते हैं, हो सकता है कि डी का पता चल जाए gender. M is the sister of D, M is the sister of D, तो इसी के रैंक में रखेंगे तो हमको एम का जेंडर पता चला, डी का तो जेंडर नहीं पता चला। अगर इसको भी देते हैं F is the father of M, ये तीनों तो आपस में भाई बहन हो गया, डी भाई होगा या बहन होगा, ठीक है। तो F is the father of M, तो इन तीनों के लिए टी माँ हो गई, तो इसका हस्बैंड कौन हो गया, एफ हो गया। तभी मेरा पॉसिबल है कि M is the father of, F is the father of M, ठीक है। तो ये मेरा इससे पता चल जाता है ये क्या होगा, मेल होगा। तो अगर क्वेश्चन में रहता ऑप्शन में कि डी जो होगा या तो ब्रदर होगा यानी भाई होगा या फिर सिस्टर होगा, तब मेरा होता। लेकिन हमको कन्फ्यूजन है, ऐसा तो ऑप्शन वाला है ही नहीं, अलग अलग ऑप्शन है, इसलिए यहाँ पर मेरा करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा कि हमको नहीं पता चल रहा है कि डी भाई या बहन है। तो डाटा इनएडिक्वेट का जो है जानकारी अधूरा है, जानकारी हमको पूरा नहीं दिया गया है, ये ऑप्शन को चूज़ करेंगे। अगर ऑप्शन में मेरा इस तरह करके जो है आंसर आता स्लैश करके, तो आंसर मेरा ये मार देते, ठीक है। एक सर्टेन कोड में वेब को जो है इस तरह लिखा जाता है, ठीक है, और विंस को जो है इस फॉर्म में लिखा जाता है। तो जिस तरह से इसको कन्वर्ट किया गया है सेम कोड में हमको जो है सेन को भी कन्वर्ट करना है। तो इन दोनों में देखते हैं कि W के लिए एक स्पेशल कोड का यूज़ किया गया है क्या, पाँच, पहला W है और इसमें भी पहला हो गया, पाँच के लिए कोड किया गया है। तो W क्या यहाँ पर है, नहीं है, तो पाँच वाला मेरा आंसर कहीं भी नहीं होगा और ऐसे भी है नहीं, ठीक है। इसको ध्यान में देना, ये नंबरिंग का है लेकिन ये जो है कोडिंग का इधर चार कोड मेरा दिया गया है। अब ए के लिए विशेष कोड दिया गया है क्या, परसेंटेज, वी के लिए दिया गया है थ्री और ई के लिए दिया गया है स्टार, ठीक है। तो एक लेटर को एक कोड प्रोवाइड किया गया। आई के लिए क्या नाइन, एन के लिए क्या एट द रेट, एस के लिए कॉपीराइट। तो मेरा एस है तो एस के लिए क्या हो जाएगा, कॉपीराइट हो जाएगा। ए के लिए क्या कोड किया गया है परसेंट, और एन के लिए क्या कोड किया गया है एट द रेट, ठीक है, और ई के लिए कोड किया गया है स्टार, ठीक है। तो एक बात याद रखना है कि जब भी लेटर का कोड अगर दिया रहे और सेम लेटर से अगर किसी नए का कोड बनाना है, इस लेटर में अगर वो लेटर दिया गया है तो हम डायरेक्टली इसी कोड से उठा के कोड बनाना है, ठीक है। तो मेरा क्या हो जाएगा सेन का copyright at percent at the rate copyright percent at the rate star, option number A is the correct answer, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है, इसको डायरेक्ट ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन कहते हैं। Pointing towards a lady, Hindi में अनुवाद करते जा रहा हूँ कि पॉइंटिंग टूवर्ड्स अ लेडी मतलब एक औरत की ओर इशारा करते हुए लोकेश सेड, लोकेश कहता है, यानी यहाँ पर क्या है, एक आंटी है, ठीक है, लेडी है, और लोकेश क्या है, एक जेंटलमैन है, ये लोकेश है, ठीक है। लोकेश कहता है, केस, लोकेश कह रहा है इसकी तरफ इशारा करते हुए, इस लेडीज की तरफ, she is the daughter of my mother's only daughter. She is the यानी वह लेडी जो है, सी किसके लिए, वह जो है इस लेडी के लिए, चूंकि इशारा किसके ओर कर रहा है, लेडी की ओर, तो उसी के बारे में कहेगा she is the daughter of my mother's only daughter. अब देखिए माई मदर्स ओनली डॉटर, इसको पकड़िए, मेरी माँ की इकलौती बेटी है, उसकी बेटी जो है मेरी माँ की इकलौती बेटी है, तो मेरी माँ की यानी मेरी किसके लिए, लोकेश के लिए, तो लोकेश का क्या हो गया, मदर हो गया, यानी कि माँ हो गया, माँ की इकलौती बेटी क्या हो गया, डॉटर, ठीक है, मेरी माँ की इकलौती बेटी का बेटी है, ऑफ मतलब का, तो इतना हो गया लोकेश के लिए। फिर बेटी का बेटी है कौन, ये लेडीज, ये जो है इसकी बेटी है, डॉटर की डॉटर है, ठीक है, इसके बारे में अब बताइए कि ये तो लोकेश की माँ हो गई, अब माँ की बेटी लोकेश का कौन हो गया, ठीक है, लोकेश का माँ का बेटी लोकेश का कौन हो गया, लोकेश का क्या हो गया, बहन हो गया, यानी सिस्टर हो गया। और सिस्टर का जो बेटी हो गया वो फिर लोकेश का कौन हो गया, सिस्टर की जो बेटी होगी लोकेश की कौन होगी, भांजी होगी, ठीक है, यानी नीस होगी, एन ई आई सी नीस। तो ये जो है डॉटर है, ये डॉटर कौन है, यही है, यानी ये जो है लोकेश का कौन हो गया, भगिनी हो गया, यानी भांजी जिसको बोलते हैं, नीस बोलते हैं, ठीक है। तो हमको क्या, how is Lokesh related to that red lady, चूँकि ये जो है इसकी भगनी हो गई तो ये कौन हो गया, इसका मामा हो गया। लोकेश कौन हो गया, ये इसका मामा हो गया, जिसको क्या बोलते हैं, मैटरनल अंकल बोलते हैं, मैटरनल अंकल इंग्लिश में, चाचा, ममेरा चाचा। तो यहाँ पर चाचा है, पूरा एग्जैक्ट नहीं दिया है लेकिन चाचा के फॉर्म में है, तो option number B is the correct answer हो जाएगा, ठीक है।